हेलो गाइज, नमस्कार, मेरा नाम है सुशील और स्वागत है आपका एक नए वीडियो में, जहां मैं बात करूंगा आज insurance के टॉपिक के ऊपर। अब जो bike का insurance होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है bike राइडिंग के लिए, आपकी सेफ्टी के लिए और bike के सेफ्टी के लिए। एक एग्जांपल दूंगा आपको, जैसे कि आप bike insurance के लिए शोरूम विजिट करते हैं, वहां पे आपको जो है बताया जाता है कि भाई आपका जो insurance का अमाउंट है इतना आ रहा है। अब मान लीजिए कि आपकी जो bike की पॉलिसी है वो एक्सपायर हो चुकी है। अब आप जब किसी ब्रोकर के पास या फिर किसी डीलर के पास जाते हैं insurance करवाने के लिए, तो वहां पे आपको फाइन के तौर पे आपसे चार्ज किए जाते हैं। जैसे कि भैया इसमें जो है पेनल्टी लगेगी, कोई 200 चार्ज करता है तो कोई 150 चार्ज करता है। उसके बाद insurance का अमाउंट तो आपसे लिया ही जाता है। अब आप एक चीज नहीं जानते होंगे कि जो इनका पे आउट बनता है, जैसे उन्होंने एक insurance किया तो एक insurance के ऊपर 500 से 700 रुपए का पे आउट होता है किसी ब्रोकर या फिर किसी डीलर का। तो आप खुद तो पैसा देते हैं, उसके बाद लेट पेनल्टी भी देते हैं और उसके बाद insurance तो करवाते हैं, अपना समय भी बर्बाद करते हैं और अच्छा खासा कमीशन उस ब्रोकर को देके आ जाते हैं। उसके बाद जब क्लेम का टाइम होता है तब आप पछताते हैं कि मैंने insurance क्यों कराया था। अब मान के चलिए कि 10 कस्टमर डेली जो है insurance के लिए आते हैं ब्रोकर या डीलर पे, जिसमें से 5 एक्सपायर हो गए। अगर वो 200 रुपये चार्ज करता है तो 1000 रुपये तो उसके वही बन जाते हैं। उसके बाद insurance पे पे आउट होता है 500 से 700 रुपये। अगर 10 कस्टमर आ गए तो 7000 ये प्लस 1000 ये, यानी 8 से 10,000 रुपये वो डेली जो है अपने घर लेके चला जाता है और महीने के 3 लाख रुपए अर्निंग करता है अगर डेली 10 कस्टमर आते हैं तो। और ये पैसा आप लोग ही देते हो और कोई नहीं देता है। आज मैं आपको बताऊंगा आप कैसे जो है insurance कर सकते हैं और उसके बाद जो है जितना जो ब्रोकर का कमीशन होता है उससे भी बच सकते हैं, यानी ब्रोकर का कमीशन इसमें नहीं आता है। तो अगर आप डायरेक्ट कंपनी से insurance करते हैं तो आपके पैसे तो बचते ही बचते हैं, साथ में इसमें ब्रोकर का कोई रोल नहीं होता है। और जो व्हीकल की आईडीबी है, यानी जो गाड़ी की आईडीबी मिलती है, जितने की गाड़ी की मूल्य लगती है, यानी insurance में कीमत होती है, वो भी आपको अच्छी खासी मिल जाती है। तो आज की वीडियो में मैं बस यही बात करूंगा, आजकल का सारा जमाना जो है भाई डिजिटल हो गया है। किसके पास मोबाइल नहीं है? बहुत लोगों के पास मोबाइल है, यानी जितने भी लोग होते हैं ना, 95 से 97% लोगों के पास मोबाइल है और पढ़े लिखे हैं, लेकिन फिर भी सब कुछ जानते हुए वो ब्रोकर के पास जाते हैं। भैया पैसा ज्यादा है तो आप ब्रोकर के पास जाओ, लेकिन अगर आपको गाड़ी की कीमत अच्छी चाहिए और उसके बाद अगर गाड़ी की कीमत भी अच्छी चाहिए और कम पैसे में आपका insurance हो जाए और कोई ब्रोकर उसमें शामिल ना हो।
तो सोचिए आपका कितना बेनिफिट हो सकता है। आप कोई भी प्लेटफॉर्म insurance का उठा लें, लेकिन उसमें जो है खास जो बहुत ज़्यादा चलते हैं insurance मार्केट में काफ़ी ज़्यादा डिमांड होती है, जैसे कि acko insurance, H D F C Ergo, Tata A I G, ये सब जो है online पोर्टल पे आपको मिल जाएंगे और कोई झंझट वाली बात नहीं होती है। आप insurance कीजिए, कस्टमर का बाकायदा नंबर होता है। अगर क्लेम टाइम में यानी कुछ दिक्कत होती है गाड़ी में, या फिर एक्सीडेंटल होता है, या फिर चोरी जाती है, सिर्फ आपको एक कॉल करने की जरूरत होती है और बाकायदा जो है insurance का जो एजेंट होता है वो विजिट करता है और आपकी गाड़ी अगर एक्सीडेंटल है तो वो रिपेयर की जाती है, वो भी फ्री में, कैशलेस। लेकिन डीलर पे आप जब भी insurance कराते हैं तो कमीशन तो होता है उनका, उसके बाद जो है पहले तो आपको बहुत सारे वादे कर देते हैं, उसके बाद वादे से मुकर जाते हैं कि भैया कैशलेस नहीं है, इतना पैसा जमा करो, वैसा जमा करो। लेकिन जो online प्लेटफॉर्म है जो डायरेक्ट चाहती है कि कस्टमर हमारे साइड से ही करे और हमें किसी ब्रोकर को बीच में ना लाना पड़े, तो वो सोचो आपको सुविधाएं कितनी देती होंगी। तो वही चीजों के ऊपर मैं बात करने वाला हूं, आप कैसे अपने पैसे सेव कर सकते हैं। बहुत छोटा सा सिंपल सा प्रोसेस है, मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाना है, वहां पे आपको लिंक मिल जाएगा। आप कोई भी जैसे कि नहीं चाहते हैं तो कोई भी आप जो है insurance के प्लेटफॉर्म पे आप online कर सकते हैं। लेकिन acko insurance बहुत ही अच्छी चीज है। अगर आप acko insurance से insurance करते हैं तो आपको जो है आईडीबी भी अच्छी मिलती है, उसके बाद जो है पैसे भी आपके बहुत कम लगते हैं। तो भाई मैंने भी किया है insurance और आप भी कर सकते हैं। कैसे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको, सिर्फ इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है और नीचे आपको लिंक मिल जाएगा insurance का। उसमें जो है आपको सीधे ऐसा इसमें करना क्या है कि लिंक पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ आपने लिंक पे जैसे ही क्लिक किया तो आपको जो है acko insurance के वेबसाइट पे पहुंचा देगा। सिंपल सा प्रोसेस है, आपको bike नंबर डालना है, जो भी आपका bike नंबर है आपने वो डाल दिया। उसके बाद गो पे क्लिक कर देना है और थोड़े से सेकंड के बाद जो अगला पोर्टल का ऑप्शन है वो दिखाई देगा। यहाँ पे आपको अपनी bike की सिलेक्ट कर लेनी है, कौन सी bike है और कब आपने खरीदी है। उसके बाद व्यू प्राइस पे चले जाएंगे, आपको एक कोटेशन मिल जाता है जिसमें आपको दो तरह के प्लान दिखाई देते हैं, एक कॉम्प्रेसिव प्लान और दूसरा थर्ड पार्टी प्लान। कॉम्प्रेसिव क्या होता है, फर्स्ट पार्टी होता है। थर्ड पार्टी क्या होता है कि सामने वालों के लिए क्लेम होता है, आपकी गाड़ी का और आपका कोई जो है क्लेम नहीं होता है। सिर्फ आप ये कह सकते हैं पुलिस से बचने के लिए, और अगर आपकी गाड़ी से किसी को नुकसान हो जाता है उसके लिए insurance होता है। लेकिन कॉम्प्रेसिव में क्या होता है, कॉम्प्रेसिव में आप जो है अपना भी सेफ्टी करते हैं और सामने वाले का भी सेफ्टी करते हैं। उसके बाद आपको सीधा सा प्रोसेस है, एक साल, दो साल, तीन साल, तो जैसे ही आप चाहेंगे आप जो है insurance कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा प्रोसेस है और बहुत ही कम टाइम में, यानी पाँच मिनट के अंदर आप जो है अपना bike का insurance कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा।
पाँच मिनट के अंदर insurance कीजिए, bike की कीमत अच्छी पाइए। तो आप खुद समझदार हैं, अगर आप चाहते हैं insurance करना तो आप लिंक के थ्रू अपना जो है bike का insurance कर सकते हैं, पैसे भी बचाएंगे। उसके बाद इसके जो कस्टमर केयर हैं बहुत ही जल्दी आपको रिस्पांस देते हैं और इसका जो है ऑफिस ऑल इंडिया में हर जगह पे मौजूद है। तो आज की वीडियो में मैं बस यही बात करने वाला था। तो thank you so much for watching this video, thank you, धन्यवाद। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।